What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो गाइज आज आपको अगेन मार्केट काफी ज्यादा लाल देखने को मिल रहा होगा। बीटीसी में 6% और इससे डबल अल्ट कॉइन्स में अभी आपको गिरावट देखने को मिल रही होगी। कुछ कुछ अल्ट कॉइन्स है जैसे माना, इंजन, जैसे मेटावर्स और कुछ स्टेबल कॉइन्स, इनको छोड़कर बाकी पूरा क्रिप्टो मार्केट अगर अभी चेक करोगे, जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं उस समय लगभग सभी अल्ट कॉइन्स में एक अच्छी खासी आपको गिरावट देखने को मिल रही होगी। 10, 20, कुछ कुछ में तो आपको 30% तक की गिरावट देखने को मिल रही होगी। अगर दोस्तों हम बात करें बीटीसी के बारे में तो बीटीसी ने हमारी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है। ये जो हमने ट्रेंड लाइन बनाई थी वीडियो में, इसको बीटीसी ने ब्रेक करके अब वो नीचे की तरफ मूव करा है। और ये जो हमारा हल्क सपोर्ट था जो कि इसको एक हद तक रोक सकता था 57,500, 700 के अराउंड का, ये भी अब ब्रेक हो चुका है। और अभी बीटीसी के लिए अभी का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो है वो है 55,300 के अराउंड। अब आप में से मैंने कुछ लोगों के कमेंट्स पढ़े, उन्होंने कहा कि भैया आपने तो बताया ही नहीं था कि बीटीसी में डंप आने वाला है। आपको याद हो 15 नवंबर के दिन डंप से लगभग 24 घंटे पहले मैंने आपको क्लियर कट बताया था कि वनडे के चार्ट पर मुझे एक बियरिश डाइवर्जन बनता हुआ दिख रहा है। और फिर यूं मत कहना कि भैया ने अलर्ट नहीं दिया था, डंप आ सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें हमारे इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग या फिर इसी चार्ट के अकॉर्डिंग, तो आपको याद हो मैंने लगभग परसों के दिन इस चार्ट को इस तरीके से मॉडिफाई भी किया था। 17 नवंबर की ये डेट है, ठीक है, कि कुछ इस तरीके से ये एक पाथ अपना सकता है। यहाँ पर इस तरीके से मैंने आपको ये बताया था और यहाँ पर आप देख सकते हो कि एग्जैक्टली उसी पाथ के अंदर बीटीसी अभी मूव होता हुआ मैं दिख रहा है। ये तो रही पास्ट की बात। अब इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अभी बीटीसी का क्या हो सकता है, क्या बीटीसी और भी ज्यादा डाउन जाने वाला है, और मार्केट की अपडेट्स को भी देखेंगे। अल्ट कॉइन्स के बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस नहीं करेंगे बिकॉज बीटीसी और मार्केट की अपडेट्स का पता होना आपको बहुत जरूरी है, मस्ट है। अगर आपको पता ही नहीं होगा कि मार्केट किन कारणों से गिर रहा है और क्या इन कारणों की वजह से और भी मार्केट गिर सकता है, तो फिर आप अल्ट कॉइन्स के बारे में क्या मतलब प्रेडिक्शन लगाओगे, क्योंकि BTC king of alt coins है या फिर किंग ऑफ मार्केट है, तो बीटीसी के ऊपर काफी हद तक सभी अल्ट कॉइन्स डिपेंड होते हैं। तो अभी अगर इस पैटर्न के अकॉर्डिंग बात करें तो देखो यहां पर हमें 53,900 या 53,500 के आसपास का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिल रहा है। अगर इस पाथ के अकॉर्डिंग बीटीसी चल रहा है, जो कि हमें दिख रहा है कि एग्जैक्टली इसी पाथ को फॉलो कर रहा है, तो लगभग 53,954 तक का हमें एक मार्क बीटीसी में देखने को मिल सकता है। अराउंड हम कह सकते हैं कि 54, ठीक है, 54 तक बीटीसी आ सकता है। लेकिन इससे पहले भी हमारे पास ये जो सपोर्ट है 55,300 का होगा और यहाँ पर भी एक हाई बाइंग ऑर्डर लगे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर हैवी बाइंग ऑर्डर लगे हुए हैं, जैसा आप देख सकते हो 53,500 के आसपास भी है और 54 के आसपास भी है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि 5500 के आसपास ऑर्डर्स लगे हुए हैं, लेकिन अभी भी बीटीसी जो है इसको कोशिश कर रहा है होल्ड करने की, लेकिन लेट्स सी कि क्या अभी इसको ये होल्ड कर पाता है या नहीं। अगर ये इस पाथ के अकॉर्डिंग चल रहा है तो ये हमें 54 के आसपास भी देखने को मिल सकता है। अगर अभी हम बात करें वेल्स के बारे में कि वेल्स अभी क्या कर रही है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो एक्सचेंजों के वॉलेट्स हैं उनमें से कुछ कुछ बीटीसी हमें निकलते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो 5000, ठीक है, यहाँ पर 10,000 के तकरीबन। लेकिन जो सबसे बड़ी इंडिविजुअल वेल है, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि जो सबसे बड़ी bitcoin की वेल है वो लगातार इस समय डिप में बाइंग कर रही है। यहाँ पर अगर मैं इसका पूरा दिखाऊं आपको डिटेल, यहाँ पर आप देख सकते हो कि लगभग चार सौ चौरासी बीटीसी को उसने और ऐड किया है। 19 तारीख की ये डेट है, 19 तारीख के दिन भी इस वेल ने अपने वॉलेट में लगभग चार सौ चौरासी बीटीसी को ऐड किया है। तो इस वेल को पता है कि भैया डिप में बाइंग करना जरूरी है, ये जो डिप है वो एक लास्ट डिप हो सकता है और काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी उसको दिख रही है। कल भी लगभग 700 बीटीसी की उसने शॉपिंग करी, इससे पहले भी लगभग एक हज़ार छह सौ सैंतालीस बीटीसी। तो जब वेल्स बाइंग कर रही है तब हम क्या कर रहे हैं? अगर हमारे पास रिजर्व फंड नहीं है, आप में से काफी लोगों के मैं कमेंट देखता हूं कि भैया हमारे पास अब फंड नहीं बचा है, तो आपको मार्केट की अपडेट लेना जरूरी है कि भैया अभी मार्केट से क्या न्यूज अपडेट निकल रही आ रही है। ये तो हो गई वेल्स वगैरह की बात। अगर हम बात करें रिटेल ट्रेडर्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कॉइन टेलीग्राफ की ये रिपोर्ट है, लेटेस्ट रिपोर्ट थी। इसमें ये बताया गया है कि काफी अभी रिटेल ट्रेडर्स या फिर इंस्टीट्यूशनल investors हैं जो कि bitcoin को 57K के नीचे अभी बाय करना चाहते हैं, ठीक है, लगभग 55,000 या फिर 56, 53, 54 इसके आसपास की जो एंट्री है उनके लिए काफी अट्रैक्टिव एंट्री है। और ये जो कॉइन टेलीग्राफ की कार्टूनिस्ट टीम है, काफी अप्रिशिएट करना चाहूंगा इनको, बिल्कुल फीलिंग्स को बयां कर देते हैं अपने कार्टून के थ्रू। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो बियर है या फिर ये जो आ, मतलब ट्रेडर है वो किस तरीके से अभी अपनी स्क्रीन को देख रहा है, तो जाग उठा है जैसे बीटीसी उनको 57,000 के नीचे देखने को मिल रहा है। तो ये बेसिकली रिपोर्ट थी कि काफी ट्रेडर्स ऐसे हैं जो कि अभी अपने बाइंग ऑर्डर्स को एक्टिव कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर 53, 50, 52 के आसपास तो नहीं, 53 के आसपास काफी बाइंग ऑर्डर वगैरह लगे हुए हैं। तो इस चीज का जरूर से ध्यान रखना कि काफी अच्छा हमारा अभी ये 55,000, 53,000 के आसपास का सपोर्ट है। अगर हम बात करें दोस्तों न्यूज अपडेट की, तो यहाँ पर काफी मल्टीपल न्यूज अपडेट आ रही है जो कि ये बता सकती है कि मार्केट में भी देखो ऐसा फिक्स नहीं है कि इन्हीं की वजह से डाउन हुआ है, मे बी इन न्यूज अपडेट का मार्केट पर एक हमें असर देखने को मिल रहा है। पहली न्यूज अपडेट की US department of justice is selling 57 million worth of bitcoin. तो जो यूएस की डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है वो लगभग 56 मिलियन की वर्थ के bitcoin को अभी सेल कर रही है। इसके पीछे का रीजन उन्होंने बताया है, यहाँ पर आप देख सकते हो the US department of justice justice is planning to sell 57,000 million of worth bitcoin which was seized during the BitConnect cryptocurrency investment scheme investigation. यहाँ पर कुछ स्कैम वगैरह हुआ था, क्रिप्टो करेंसी फ्रॉड वगैरह हुआ था, इसी के ऊपर इन्वेस्टिगेशन वगैरह चल रही थी। तो इसी के तहत जो ये डिपार्टमेंट है यूएस का जस्टिस जस्टिस डिपार्टमेंट जो है वो लगभग 57 मिलियन की वर्थ के bitcoin को सेल कर रहा है। काफी ऐसी बड़ी रकम भी नहीं है क्रिप्टो की मार्केट में, लेकिन थोड़ा बहुत इसका असर हमें देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें दूसरी न्यूज अपडेट की, तो दूसरी न्यूज अपडेट भी यूएस से ही आई है कि US law maker introduce bill to fix crypto reporting requirement from infrastructure law. तो जो अभी यूएस में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल आ रहा है, ठीक है, इसकी जो साइनिंग सेरेमनी थी वो भी हो चुकी है, तो उसमें जो क्रिप्टो का बिल है या फिर अभी जो क्रिप्टो को लेकर उसमें चीजें आएंगी, अपडेट्स आएगी, तो इसका इफेक्ट भी हमें मार्केट पर अभी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर इस न्यूज अपडेट को आप देख सकते हो, law maker introduce to fix crypto reporting requirement. तो इसमें जो क्रिप्टो रिक्वायरमेंट होगी, क्रिप्टो रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट होगी, उनको फिक्स करने की तैयारी चल रही है। बेसिकली इस पूरी रिपोर्ट में यही बताया गया है। दूसरी न्यूज अपडेट की अगर हम बात करें तो काफी ऐसी मल्टीपल रीजंस वगैरह बताए गए हैं, जिसमें से यहाँ पर आप देख सकते हो a number of factors have luckily contribute to crash the market. यहाँ पर आप एक न्यूज अपडेट तो ये चाइना जो किस तरीके से फंड अभी क्रिएट कर रहा है, चाइना में माइनिंग वगैरह बैन की जा रही है। इसके अलावा बेसिकली यही न्यूज अपडेट्स है जो मैंने आपको बताई। एक ये भी था कि a major one is the US Security and Exchange Commission rejecting a spot bitcoin ETF। Bitcoin की जो ईटीएफ वेनेक्स bitcoin जो ईटीएफ था उसका भी रिजेक्शन हुआ था, उसका भी हमें असर देखने को मिला। तो काफी मल्टीपल अभी आ, ऐसे रीजन है जिसकी वजह से मार्केट डाउन जा रहा है। एक कोई पर्टिकुलर वेल्स वगैरह की वजह से आई थिंक वेल्स अभी कुछ इतना इसमें रोल नहीं निभा रही है, बिकॉज जो इंडिविजुअल वेल्स है, ठीक है, मतलब कि ऐसे नहीं एक्सचेंजों के वॉलेट, जो वेल्स के वॉलेट हैं वो अभी बाइंग कर रहे हैं। अगर आप खुद भी रिपोर्ट देखोगे या खुद भी एनालिसिस करोगे तो यहाँ पर काफी जो वेल्स हैं वो भी बाइंग ही कर रही है। यहाँ पर ये देखो, ठीक है, जो एक्सचेंजों के वॉलेट हैं उनमें से तो bitcoin माइनस हो रहे हैं, लेकिन ये जो वेल्स के वॉलेट हैं, यहाँ पर आप इस वेल को भी देख लो जो कि सेवनटीन नंबर पे है, इसने भी लगभग सैंतीस हजार नौ सौ सत्ताईस बीटीसी को, अब कितनी बड़ी क्वांटिटी में बीटीसी की यहाँ पर बाइंग हुई है। यहाँ पर आप इसको भी देख सकते हो, इसने भी लगभग छत्तीस हजार, मतलब तगड़े लेवल पे बाइंग हो रही है। ऐसा नहीं है कि छोटे मोटे लेवल पे बाइंग हो रही है। यहाँ पर आप सारी वेल्स को देख सकते हो कि जितने भी वेल्स है अभी लगातार बाइंग कर रही है। और जो वीकेंड्स है, ठीक है, सिर्फ वीकेंड्स को निकालने के लिए, लिक्विडेशन कराने के लिए अभी काफी एक्सचेंज जो है वो क्रिप्टो को थोड़ा डाउन कर रहे हैं, ठीक है। तो मल्टीपल रीजंस है, लेकिन जो मेन रीजन थे वो मैंने आपको बता दिए। एक तो यूएस की ये डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस वाली न्यूज़, इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल, इसके अलावा जो चाइना से फंड निकल के आती है वो भी एक रीजन हो सकता है। तो इन कुछ रीजंस की वजह से मार्केट अभी आपको थोड़ा डाउन देखने को मिल रहा है। लेकिन ये अभी भी मैं आपको कह रहा हूं कि काफी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो सकती है, बिकॉज bitcoin ने अगर हम वीकली टाइम फ्रेम पर जाएंगे तो अपना सेकंड हायर लो लगभग लगा लिया है। यहाँ पर जो सेकंड हायर लो लगेगा वो लगभग 54 53 के आसपास का होगा, और इसके बाद हम बीटीसी को लगभग 80,000 के आसपास देखने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, देखो फंड नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन ऐसे काफी लोग हैं जो कि अभी अभी क्रिप्टो में आए, तो उनके पास अगर फंड है तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो इस अपॉर्चुनिटी को आपको मिस नहीं करना चाहिए। और जब वेल्स वगैरह बाइंग कर रही है, इतनी हैवी बाइंग हो रही है वेल्स की तरफ से, तो हम भी थोड़ी सी मार्केट की छोटी मोटी फिश है, तो अभी थोड़ा सा मैं भी और बाय कर लेता हूँ, मे भी हो सकता है कि ये लास्ट चांस हम सभी के लिए हो, इसलिए मैं अभी बाइंग करने जा रहा हूँ। और अभी तक आपने मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। हार्डली सेकंड्स का टाइम लगता है, बस लिंक पर क्लिक करना है और इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको सारी time to time urgent updates वगैरह, कब किस कॉइन को बाय एंड सेल करना है, मार्केट से आने वाली अपडेट या फिर चार्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पर मैं आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूँ, तो मस्ट इसको ज्वाइन करना है। अगर वो लिंक आपके डिवाइस में काम ना कर रहा हो तो डायरेक्ट आप टेलीग्राम पे जाके भी मेरा यूजर नेम सर्च कर सकते हो, जो कि है I am Samjha Do Bhaiya. बस स्पेलिंग का जरूर से ध्यान रख लेना, I am Samjha Do Bhaiya, ये I am Samjha Do Bhaiya official, I am Samjha Do Bhaiya YouTube channel, इस तरीके से कुछ भी नहीं है। यहाँ पर एम जो है वो एम है, स्मॉल एम, ए एम वाला एम नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।